नमस्कार, Apurva's kitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आज मैं आप लोगों के साथ omlet curry की recipe शेयर करने वाली हूँ। Omlet curry अंडे की एक ऐसी डिश है जो ज़्यादातर घरों में बनता ही है। मेरे घर इस omlet curry को जैसे बनाया जाता है, मैं आपके साथ वही recipe आज शेयर करने वाली हूँ। मेरी दूसरी रेसिपीज़ की तरह ये भी बहुत ही कम टाइम में बनकर तैयार हो जाएगा। एक बार बनाकर देखें, खाने में बहुत स्वादिष्ट बनकर तैयार होता है। तो चलिए देख लेते हैं omlet curry कैसे बनाना है। इसके लिए एक बर्तन में मैंने मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट कर डाल दिया है। अब हम इसी में अंडों को तोड़कर डालेंगे। मैंने एक डजन अंडे का यूज़ किया है। अंडे डाल देने के बाद अब हम इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। मैंने चार हरे मिर्चियों का यूज़ किया है। हरी मिर्च डाल देने के बाद अब हम इसमें छोटे चम्मच से एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। काली मिर्च पाउडर डाल देने के बाद हाफ़ चम्मच काला नमक डाल दें। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से फेंट लें। अंडे को फेंट लेने के बाद अब ऑमलेट बनाना शुरू करेंगे। इसके लिए ऑमलेट बनाने के लिए मैंने अप्पे पैन का यूज़ किया है। सारे ब्लॉक्स में थोड़ा थोड़ा करके Refined oil डालें। तेल ब्रश कर लेने के बाद अब हम इसमें अंडे के घोल को डालेंगे और दोनों तरफ़ से मीडियम फ्लेम में इन्हें सेक लेंगे। एक तरफ़ से ये अच्छे से सिक जाए तब इसे पलटे। आप देख सकती हैं ये एक तरफ़ से सिक चुके हैं तो अब हम इन्हें पलट देंगे और हल्के हाथों से दबाते हुए हम दूसरी तरफ़ से भी इन्हें सेक लेंगे। दोनों तरफ़ से ये ऑमलेट बाइट्स या एक बाइट्स अच्छे से फ्राई हो चुके हैं तो अब हम इन्हें पैन से उतार लेंगे और बाकी के ऑमलेट बाइट्स भी ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। सारे ऑमलेट्स को मैंने फ्राई कर लिया है तो चलिए अब हम इसके लिए ग्रेवी बनाना शुरू करते हैं। कढ़ाई में तीन चम्मच सरसों तेल और दो चम्मच Refined oil डाल दें। तेल गर्म हो जाए तब हम इसमें एक तेज पत्ता, तीन सूखी लाल मिर्च, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो लौंग, दो छोटी इलायची और एक चम्मच चीनी डाल देंगे। अब इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डालें। प्याज को थोड़ी देर तक भून लें जब तक इसका रंग बदलना शुरू ना हो जाए। आप देख सकती हैं प्याज का रंग बदलना शुरू हो गया है। तो अब हम इसमें टमाटर, प्याज, हरी मिर्च और लहसुन का एक पेस्ट बनाकर डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करें, थोड़ी देर तक फ्राई करें और अब हम इसमें दो चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, डेढ़ चम्मच अदरक हरी मिर्च का पेस्ट डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम में इन मसालों को फ्राई करेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम में हम इन मसालों को तब तक पकाएँगे जब तक कि इनका कच्चापन ना चला जाए। थोड़ी देर तक फ्राई कर लेने के बाद अब हम इसमें टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। नमक डाल देने के बाद इसमें तीन चम्मच धनिया पाउडर डाल दें। छोटे चम्मच से तीन चम्मच धनिया पाउडर का मैंने यूज़ किया है। इसे अच्छे से भून लें। मसाले नीचे लग ना जाए, इसके लिए मैंने थोड़ा सा पानी इसमें ऐड किया है और अब हम इसे ढक देंगे और ढक देने के बाद मीडियम फ्लेम में हम इसे कुक करेंगे जब तक कि मसाले अच्छे से पक ना जाएँ और तेल ऊपर तक ना आने लगे। ढक्कन हटा लेने के बाद आप देख सकती हैं मसाला रेडी है। तो अब हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी डालेंगे। मैंने एक ग्लास गर्म पानी का यूज़ किया है। फ्लेम को भी हाई कर दें और इसे अच्छे से मिक्स करके उबाल आने के लिए रख दें।
आप देख सकती हैं ग्रेवी में उबाल आना शुरू हो गया है। तो अब हम इसमें डेढ़ चम्मच Garam masala powder और दो चम्मच Kashmiri red chilli powder डाल देंगे। अब हम इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अभी फ्लेम को हाई कर देना है। आप देख सकती हैं ग्रेवी में काफ़ी अच्छे से उबाल आ गया है। तो अब हम इसमें जो एक बाइट्स हमने रेडी करके रखा था, इन सारे एक बाइट्स को डाल देंगे और ग्रेवी के साथ इसे मिक्स कर लेंगे। एक बाइट्स को ग्रेवी के साथ मिक्स कर लेने के बाद अभी हम एक और उबाल आने के लिए इसे रख देंगे। आप देख सकती हैं ग्रेवी में काफ़ी अच्छे से उबाल आ गया है। अब हम गैस ऑफ़ कर देंगे और इसे सर्व कर लेंगे। तैयार है हमारी आज की ये रेसिपी omlet curry. आपको मेरी आज की ये सिंपल सी रेसिपी कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल में नए हैं और वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो बस वीडियो देखकर चले ना जाएँ। ऐसे ही easy टू मेक और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसे प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दें ताकि मेरे अपलोड किए हुए हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और अगर आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम में देख रही हैं तो फॉलो ज़रूर कर लें। साथ ही अब आप मुझे व्हाट्सएप चैनल में भी फॉलो कर सकती हैं तो फॉलो ज़रूर करें। Thank you. Thanks for watching.